काश्री में ग्यान व्यापी पर गदर तो हो ही रहा था मत्रा और आग्रा में हल्चल तेश हो गई आज वारानसी में शंगार कौरी केस में सिविल जच के अदालत में सुनवाई हुई कोर्ट कमिशनर की निस्पक्षिता मामले पर दोनों पक्षों के बीच जोरदार बहस हुई मुस्लिम पक्ष कोर्ट कमिशनर बदलने की मांग पर अड़ा है वही हिंदू पक्ष ने मजजित में सर्वे और वीडियोग्राफिय कराने के लिए समक्ष अधिकारियों को आदेश देने की मांग की कल कोर्ट कमिशनर और अगले सर्वे पर फैसला आ सकता है वहीं इस पर सियासत भी चरम पर है यूपी बिजेपी के फायर ब्रांड नेता और मेरट के सर्धना से पूर्व विधायक संगीत सोम का विवादित बयान सामने आया सोम बोले ग्यान वापी का 2022 में 1992 जैसा हश्र होगा जब अधिकारी कोट के आदेश पर जो गए है जब अंदर जाएंगे तो देखेंगे वहाँ तो स्वास्थिक बना हुआ है वहाँ तो भगवान की मुर्ती लगी हुई है आप जानते हैं कि जब बाहर लोगों को ये पता लगेगा तो क्या होगा आपती जानते हैं तो बान में में हुआ वोपाइस में होगा उतर कृष्ट जन्व भूमी मामले में आज मतुरा कोट में सुनवाई नहीं हो सकी वादी महिंद्र प्रताप सिंग एड़ोकेट और केशो देव बनाम शाही मस्जित इदगाह केस में सुनवाई होनी थी मतुरा में वादी पक्ष का दावा है कि मतुरा की इदगाह मस्जित में कमल के निशान है ओम और स्वास्ति के निशान भी है इसके लावा मस्जिद में हिंदू कलाकृतिया है इदगाह मस्जिद के विरोध में अब तक 10 केस दायर है जिन में से एक एहम केस 13.37 एकर जमीन के मालिकाना हक को लेकर भी है जिस में से 10.9 एकर जमीन श्रीकिष्ट जन्वभूमी के पास और 2.5 एकर जमीन शाही एदगाह के पास है इन सभी मामलों में कोट के फैसले का इंतिजार है उदर ताज महल मामले में 12 मैं को सुनवाई होगी ताज महल के 22 बंद कमरे खोले जाने, वीडियोग्राफिक राए जाने और कमेटी बना कर हिंदु देवताओं से सम्मधित साक्षों की जाच करने के लिए दायर की गई याचिका पर आज सुनवाई नहीं हो सके इलहाबाद हाई कोट की लखनो बेंच में दायर याचिका में कहा गया है कि ताज महल के 22 कमरों में तेजु महलाई के पुखता सबूत है याचिका के मुदाबिक वो सबूत हिंदु देवताओं की मूर्ती के रूप में है फिलहाल उन 22 कमरों में किसी को जाने की इजाज़त नहीं याची का करता का कहना है कि उन सभी 22 कमरों को खुला जाए ताकि मंदिर या इद्गहा वाले विवात का अंतो हो अब आपको बताते हैं कि ताज महल के उन 22 कमरों की मिस्टरी क्या है एक रिपोर्ट के मताविक ताज महल के मुख्य मकबरे और चमेली फर्स के नीचे 22 कमरे बने हैं ये वही 22 कमरे हैं जो आखरी बार 1934 में खोले गए थे यानि आज़ादी के पहले कमरों को खोला गया था और आज़ादी के बाद से लेकर अब तक 22 कमरों को खोला नहीं गया एक दावे के मताविक सभी 22 कमरे मुगल काल से बंध है साल 1934 में भी इसको सिर्फ निरिक्षण के लिए खोला गया था लेकिन रिकॉर्ड में इसका जिक्र नहीं है तो सबसे पहली मांग हमारी है कि वो जो 20 से जादा कमरे हैं वो कमरों को खोला जाए दूसरा एक फैक्ट फैंडिंग कमेटी बने जो कि ये निर्धारित करें जो तै करें जो ये फाइंड आउट करें कि आखिर ये जो 22 कमरों का रहस से क्या है और इस पूरे ताज महल का रहस से क्या है आखिर ये वाकई में क्या राजामान सिंग का पैलेस था तेजो महले था वहाँ पे भगवान शिव की मुर्ती थी उसको जो है साजा ने टेक ओवर किया और वहाँ पे जो उनकी बेगम थी मुम्ताच 600 किलिमेटर दूर जहां उनकी मृत्ती हुई थी वहाँ से लेया कि उनको दफनाया या फिर ये वाकई में ताज महल है बहरहाल जिस तरह एतिहासिक धरोहरों और मंदिर मज्जितों पर सियासी हल चल चल हो रही है वो फिलहाल तमती नजर नहीं आ रही वारनसी से रोशन जैसवाल आग्रा से अरविंद शर्मा मत्रा से मदन गोपाल शर्मा के साथ आज तक बीरो